नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंग खरना उम्योपेथि क्लिनिक में आपका स्वागत है साथियों आज की एक बहुत बड़ी समस्या हो गई यूरिक आसिड हर विक्ति का यूरिक आसिड बढ़ रहा है उसके छोटे जोडों में दर्द हो रहा है पानी पीने का उसे टाइम नहीं मिला यूरिक आसिड फ्लश आउट नहीं हो पा रहा है और वहाँ परिशान रह रहा है सुबा उठते हैं तो आपके जोडों में दर्द होता है छोटे जोडों में मुठी आपकी बन नहीं होती जब आप रिपोर्ट कराते तो यूरिक आसिड पाते है होमियोपेथी में साथियों यूरिक आसिड को कंट्रोल करने की बहुत कारगर दवाएं हैं कई सारी दवाएं हैं लेकिन जो नंबर एक दवा होमियोपेथी में है साथ यूरिक आसिड को कंट्रोल करने की ठीक करने की हमेशा के लिए ठीक करने की वहाई कोल्चिकम अगर आपके हाई यूरिक यूरिक आसिड है तो आप कोल्चिकम की मदद ले सकते हैं इसको थार्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार लें आप देखेंगे कि इस अद्बुत दवा से आपको लाब मिला इस बात का पूरा वीडियो भी साथियों अपने चैनल पे है लिंक नोटिफिशन पैनल में दिया है आप उसको क्लिक करके डिटेल्ड वीडियो भी देख सकते हैं लेकिन ये जरूर है कि कोल्चिकम अद्बुत दवा है नंबर एक दवा है आपकी यूरिक आसिड को ठीक कर होते हैं तो कोई भी दवा को सल्चिक तक से प्रिस्काइब करके ही लें सेल्फ मेडिकेशन न करें यहाँ जानकारी थी जो हम आपको दे रहें मन में कोई क्वेरी हो तो आप वाट्सैप या यूटूब नोटिफिशन पैनल में अपनी क्वेरी लिख सकते हैं कोशिश करें आपको संतोच जवाब दे पाएं वीडियो साथियों का समाच के यूरिक आइसिट की बहुत कौमन समस्या को जूजने में मदद करने वाला आपको लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, अपने चैनल को सब्स्राइब और बेल आइकन को क्लिक करके हमें अपने करीब पाते रहेगा, आपका साथियों हमारे साथ इती दे रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका साथ रहेगा, प्योदने एक रहेगा when you look J कर्षा और स्पीज काल